चलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है पुष्कर और ये है Samsung Galaxy M53 5G। Samsung Galaxy M53 5G के लिए जो है ना अराउंड 10 दिन पहले हमको एक सॉफ्टवेयर अपडेट मिला था और पिछले 10 दिनों से इस फ़ोन को हम यूज़ कर रहे हैं। इस अपडेट को इंस्टॉल करने के बाद ये जो अपडेट था इसमें आपको जनवरी मंथ का security patch देखने के लिए मिलता है। साथ ही ये जो अपडेट है 666.03 MB का है। वर्जन नंबर जो है वो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। इस अपडेट को इंस्टॉल करने के बाद जो कुछ हमको चेंजेस नोटिस हुआ वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। और अपडेट के चेंज लॉग में यहाँ पे Maintenance mode मेंशन किया गया है, तो Maintenance mode क्या है, किस तरीके से वर्क करता है, वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। अब जैसा कि हम आपको बताया कि इस अपडेट को इंस्टॉल करके हम पिछले 10 दिनों से यूज कर रहे हैं। एंड यहाँ पे अगर हम फोन के परफॉर्मेंस का बात करते हैं तो फोन का परफॉर्मेंस एज यूजुअल है और आपको डे टू डे यूसेज में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। बाकी ये फोन गेमिंग के लिए उतना ऑप्टिमाइज्ड हमको नहीं लगता है। इस अपडेट के बाद भी जो है ना गेमिंग परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं है। और जब हम फोन का फर्स्ट review भी शेयर किए थे ना, उस समय भी हम आपको बताए थे कि इस फोन का गेमिंग परफॉर्मेंस जो है वो उतना अच्छा आपको नहीं मिलता है। डे टू डे परफॉर्मेंस में calling, messaging, WhatsApp, social media use करना है, मल्टीटास्किंग करना है, मूवीज देखना है, यूट्यूब पे वीडियोस देखना है, वहाँ पे आपको फोन के परफॉर्मेंस में एज सच कोई लैग या ड्रॉप जो है वो नोटिस नहीं होगा। इसके अलावा अगर हम कैमरा की बात करते हैं तो कैमरा में भी यहाँ पे हमको इस अपडेट को इंस्टॉल करने के बाद कोई ड्रॉप जो है वो नहीं लगा है। वीडियोस एंड फोटोज काफी अच्छा Samsung Galaxy M53 5G capture कर लेता है एंड ना ही कोई मेजर बैटरी ड्रेन या हीटिंग जैसा इशूज जो है वो हमको Samsung Galaxy M53 5G में इस अपडेट को इंस्टॉल करने के बाद नोटिस हुआ है। नेक्स्ट यहाँ पे अगर हम बात करते हैं चेंजेस का, तो सबसे पहले अगर हम यहाँ पे सेटिंग में जाते हैं अबाउट फोन में, सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन में, तो यहाँ पे आपको जो है ना जनवरी मंथ का एंड्रॉइड security patch देखने के लिए मिल जाता है। इसके अलावा यहाँ पे अगर आप गूगल प्ले सिस्टम पे टैप करेंगे ना अपडेट इंस्टॉल करने के बाद, तो आपको यहाँ पे रीस्टार्ट का ऑप्शन शो करेगा और ये जो गूगल प्ले सिस्टम है ये भी जनवरी मंथ पे अपडेट हो जाएगा। जो नेक्स्ट चेंज हमको Samsung Galaxy M53 5G में इस अपडेट के बाद नोटिस हुआ वो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अब इसमें हम 5G network जो है वो यूज कर पा रहे हैं। फिलहाल जो है ना हम इसमें जियो का सिम यूज कर रहे हैं और जियो का जो ट्रू 5G services है वो हम यूज कर पा रहे हैं और नेटवर्क स्पीड भी हमको काफी अच्छा मिल रहा है। एंड यहाँ पे अगर हम स्पीड टेस्ट की बात करें तो ये Samsung Galaxy M53 5G है। ऊपर में आपको स्टेटस बार में 5G network जो है वो शो कर रहा होगा। जियो का सिम हम यूज कर रहे हैं, जियो का ट्रू 5G services हम इसमें यूज कर पा रहे हैं। और यहाँ पे अगर हम स्पीड टेस्ट का बात करें तो हमको काफी अच्छा डाउनलोडिंग स्पीड जो है वो देखने के लिए मिल जाता है, 400 Mbps के आसपास या कभी-कभी उससे ऊपर का भी मिल जाता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे अराउंड 600, 600 प्लस Mbps का स्पीड जो हमको डाउनलोडिंग के समय देखने के लिए मिल रहा है। इसके अलावा अपलोड स्पीड भी जो है ना वो अराउंड 78 Mbps का यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। अगर हम सैमसंग के ही एक और फोन से कंपेयर करते हैं, लाइक यहाँ पे मेरे पास Samsung S20 FE 5G है, इसमें भी हम जियो का सिम यूज़ कर रहे हैं, इसमें भी हम जियो का ट्रू 5G services जो है वो यूज़ कर पा रहे हैं। और दोनों में अगर हम स्पीड टेस्ट रन करते हैं ना तो सैमसंग के S series के फ़ोन से better downloading and uploading speed आपको Samsung Galaxy M53 5G में देखने के लिए मिलता है। और ये मल्टीपल टाइम टेस्ट किए हुए हैं। अभी यहाँ पे अगर हम रन करते हैं तो यहाँ पे भी रिजल्ट जो है आपको वैसा ही देखने के लिए मिलेगा।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Samsung M53 5G में जो है ना downloading speed Samsung Galaxy S20 FE 5G के कंपैरिजन में बेटर आ रहा है, काफ़ी बेटर है। एंड अपलोडिंग स्पीड में हम जितना भी टाइम टेस्ट किए हैं, अपलोडिंग स्पीड में भी Samsung Galaxy M53 5G का जो अपलोडिंग स्पीड था वो बेटर था, बट इस बार फॉर्चुनेटली यहाँ पे S20 FE 5G में बेटर शो कर रहा है। ठीक है, तो ये स्पीड टेस्ट हम एक और बार रन कर लेते हैं और इसका रिजल्ट भी हम आपके साथ शेयर कर देंगे। अगेन आप देख सकते हैं कि जो डाउनलोडिंग स्पीड है वो Samsung Galaxy M53 में बहुत ज़्यादा बेटर है Samsung Galaxy S20 FE 5G के कंपैरिजन में, जबकि दोनों में ही सेम जियो का सिम हम यूज़ कर रहे हैं, दोनों में ही हम जियो का ट्रू 5G services use कर पा रहे हैं, दोनों ही फ़ोन एकदम सेम लोकेशन पे अवेलेबल है। अपलोडिंग स्पीड का बात करें तो अभी यहाँ पे मेरे Samsung S20 FE 5G में बेटर मिल रहा है, बट बैकग्राउंड में हम जितना बार भी टेस्ट किए हैं ना M53 5G में ही बेटर शो कर रहा था S20 FE 5G के कंपैरिजन में। तो फ्रेंड्स ये तो हो गया स्पीड टेस्ट 5G network का। अब जो यहाँ पे मेन चेंज हमको नोटिस हुआ है, अगर हम यहाँ पे सेटिंग में जाते हैं बैटरी एंड डिवाइस केयर में, तो यहाँ पे जो है ना आपको एक नया Maintenance mode ऐड किया गया है। सैमसंग के एस सीरीज़ का S20 FE 5G हम यूज़ कर रहे हैं, इसमें भी हाल ही में अपडेट आया था, बट इसमें हम अभी तक Maintenance mode वाला फीचर जो है वो यूज़ नहीं कर पा रहे हैं। Maintenance mode का फीचर इसमें अभी तक नहीं दिया गया है, बट सैमसंग के एम सीरीज़ के इस फोन में Maintenance mode का फीचर देखने के लिए मिल जाता है। तो ये Maintenance mode का फीचर बेसिकली इसलिए दिया गया है कि अगर आप अपने फ़ोन को सर्विस सेंटर में रिपेयरिंग के लिए देते हैं तो आपका जो भी पर्सनल डेटा है, पिक्चर्स है, मैसेजेस है, आपका अकाउंट है, वो सारा डेटा जो है वो सर्विस सेंटर का जो भी टेक्नीशियन है, जो एग्जीक्यूटिव है, वो एक्सेस ना कर पाएँ। आप Maintenance mode इनेबल करके उनको दे सकते हैं। बट यहाँ पे एक वार्निंग दिया गया है आपको नीचे में कि वाइल रिपेयरिंग आपके फ़ोन का डेटा जो है वो लॉस हो सकता है। तो आप यहाँ पे बैकअप योर डेटा के ऊपर टैप करके जो है ना किसी भी एक्सटर्नल स्टोरेज डिवाइस में, चाहे वो यूएसबी टाइप सी के थ्रू आप कोई ओटीजी पेन ड्राइव कनेक्ट कर सकते हैं या फिर कोई भी एसडी कार्ड कनेक्ट करके जो है ना उसमें अपने फ़ोन का बैकअप ले सकते हैं। और फिर आप यहाँ पे टर्न ऑन करेंगे। इसके बाद आप चाहते हैं कि आपके यूसेज लॉग के साथ Maintenance mode इनेबल हो जाए तो आपको जस्ट रीस्टार्ट के ऊपर टैप कर देना है। बट अगर आप चाहते हैं कि आपका यूसेज लॉग जो है वो क्रिएट ना हो तो आपको जो है ना इस सर्कल के ऊपर टिक कर देना है। हम रेकमेंड करेंगे कि आप इसको अनटिक ही रहने दीजिए। यूसेज लॉग जो क्रिएट होता है उसमें कोई भी आपका पर्सनल इन्फॉर्मेशन या पर्सनल डेटा नहीं रहता है। जस्ट आपको यहाँ पे रीस्टार्ट के ऊपर टैप कर देना है एंड ये अराउंड टू मिनट का टाइम लेगा। उसके बाद आपका फोन जो है ना वो ऑटोमेटिकली Maintenance mode में स्विच हो जाएगा, रीस्टार्ट हो जाएगा। सो इस तरीके से आप Samsung M53 5G में Maintenance mode इनेबल कर सकते हैं। Maintenance mode के दौरान यहाँ पे नीचे Maintenance mode लिखा रहता है और बिल्कुल क्लीन सा आपको ऐप ड्रॉअर देखने के लिए मिलेगा। गैलरी में अगर हम जाते हैं तो कोई भी मेरा पर्सनल डेटा जो है वो यहाँ पे शो नहीं कर रहा है, ना ही मैसेजेस, ना ही कॉन्टैक्ट्स, कुछ भी नहीं। और इस तरीके से अगर आप अपने फ़ोन को सर्विस सेंटर में रिपेयरिंग के लिए सबमिट करना चाहते हैं तो आप Maintenance mode इनेबल करके सबमिट कर सकते हैं। एंड उसके बाद अगर आपको Maintenance mode से बाहर आना है तो आपको अपने फ़ोन के सेटिंग में जाना है। सेटिंग में आपको बैटरी एंड डिवाइस केयर में यहीं पे आपको Maintenance mode फिर से देखने के लिए मिलेगा। इसके ऊपर टैप करना है, एग्जिट के ऊपर टैप करना है एंड रीस्टार्ट करना है। उसके बाद आपको अपने फ़ोन को जो है ना पिन के थ्रू, फिंगरप्रिंट या फेस के थ्रू जो है एक बार वेरीफाई करना है। वेरीफाई करते ही आपका फोन जो है वो रीस्टार्ट हो जाएगा ऑटोमेटिकली नॉर्मल मोड में। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा फोन जो है वो नॉर्मल मोड में आ चुका है। तो इस तरीके से आप Maintenance mode इनेबल कर सकते हैं, डिसेबल कर सकते हैं। और यही था Samsung M53 5G का नया January मंथ का अपडेट। जो भी इसमें चेंजेस मिलता है वो सब कुछ हम आपके साथ शेयर किए। मेनली एक Maintenance mode का ही चेंज हमको यहाँ पे देखने के लिए मिला। अगर आप Samsung M53 5G use कर रहे हैं, कोई प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हैं, आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। कोई और नया फीचर अगर आप नोटिस करते हैं वो कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। एंड मेरे अकॉर्डिंग आप Samsung M53 5G के जो january मंथ का अपडेट है उसको बिना टेंशन के इंस्टॉल कर सकते हैं। Camera performance, battery performance, thermal performance या ओवरऑल जो परफॉर्मेंस है फोन का डे टू डे यूसेज में हमको वहाँ पे एज सच कोई इशू नहीं लगा है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद।